कपूर Family फ़िल्म इंडस्ट्री की सबसे पुराने परिवारों में से एक है। कपूर Family के ज़्यादातर मेंबर्स फ़िल्म इंडस्ट्री में ही काम करते हैं। कुछ लोग एक्टर्स हैं, कुछ लोग प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स हैं, तो कुछ अपने कैफेज चलाते हैं, यानी कि इंडस्ट्री के इर्द गिर्द ही काम करते हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे कपूर Family के उस मेंबर की जो फ़िल्म इंडस्ट्री में ही पैदा हुए, फ़िल्म इंडस्ट्री के बड़े परिवार में ही उन्होंने शादी की, लेकिन उसके बावजूद फ़िल्म इंडस्ट्री की इस लाइमलाइट से गायब रहते हैं और पैसा अनाप शनाप है। मैं बात कर रही हूँ राज कपूर की बेटी रितु नंदा के बेटे nikhil nanda की, जो ना सिर्फ कपूर Family से ताल्लुकात रखते हैं बल्कि बिग बी amitabh bachchan के दामाद भी है, यानी कि shweta bachchan के पति nikhil nanda की। आज कब क्यों और कैसे में nikhil nanda के बारे में ही जानेंगे, कब nikhil nanda को पहली ही नजर में shweta bachchan के साथ प्यार हो गया, क्यों nikhil nanda की कजिन करिश्मा कपूर से नहीं हो पाई nikhil nanda के साले अभिषेक बच्चन की शादी, और कैसे nikhil nanda और shweta bachchan की अक्सर Divorce की खबरें उड़ती रही। बात करें nikhil nanda के मैटरनल साइड की तो पृथ्वी राज कपूर उनके ग्रेट ग्रैंडफादर हैं, राज कपूर उनके नाना रहे, ऋषि कपूर, रणधीर कपूर, राजीव कपूर उनके मामा हैं, रणबीर, करीना, करिश्मा ये सभी एक्टर्स उनके कजिन्स हैं। nikhil nanda की मदर रितु नंदा जहां एक तरफ एलआईसी एजेंट थी, एक टाइम पर एक ही दिन में सत्रह हजार पॉलिसीज के लिए उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया। वहीं बात करें उनके पिता की तो उनके पिता एक बहुत बड़ी लिगेसी से आते हैं। ना सिर्फ nikhil nanda के पिता एक बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, बल्कि nikhil nanda के दादा ने पाँच सौ रुपए से अपनी कंपनी की शुरुआत की और आज उस कंपनी की वर्थ है चार हजार चौदह करोड़ और nikhil nanda उस कंपनी में छत्तीस परसेंट के पार्टनर है। यानी कि अगर nikhil nanda की पत्नी shweta bachchan bachchan परिवार से है तो nikhil nanda भी कुछ कम नहीं है, वो भी एक बहुत बड़ी लिगेसी से आते हैं, बहुत बड़े परिवार से ताल्लुकात रखते हैं, ना सिर्फ father के साइड बल्कि मदर के साइड भी। nikhil nanda को उनके परिवार ने तेरह साल की उम्र में डून स्कूल भेज दिया। उन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई वहां से की और उसके बाद फाइनेंस की पढ़ाई के लिए वो यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया चले गए। कुछ समय तक लंदन में उन्होंने इंटर्नशिप की और उसके बाद वो इंडिया लौट गए। इंडिया लौटने के बाद उन्होंने यामाहा कंपनी में एकदम लो लेवल के एम्प्लॉय का काम किया था। सात साल तक इस कंपनी में रहते हुए उन्होंने एक्सपीरियंस लिया और उसके बाद उन्होंने अपने पिता की कंपनी एस्कॉर्ट्स ज्वाइन की। ईयर 1996 में उन्होंने इस कंपनी को ज्वाइन किया और आज ये कंपनी चार हजार करोड़ पार कर चुकी है। nikhil nanda की अगर बात करें तो फिल्म इंडस्ट्री उनके लिए कोई नई जगह नहीं थी।
क्योंकि बचपन में जब भी छुट्टियाँ होती थी तो वो मुंबई में ही अपनी छुट्टियाँ बिताते थे और अपने दादा और अपने मामा के साथ फ़िल्मों के सेट्स पर जाया करते थे। यही कारण है कि फ़िल्म इंडस्ट्री में जितने भी बड़े सुपरस्टार्स हैं, वो उनके लिए अंकल आंटी ही है। nikhil nanda ने अपने एक interview में बताया था कि वो कई एक्ट्रेसेस को पसंद करते थे। बात करें अगर shweta bachchan और nikhil nanda की तो shweta bachchan को भी वो शुरू से ही जानते थे, क्योंकि परिवार वालों का आपस में मिलना जुलना था। लेकिन shweta bachchan से प्यार कब हुआ तो इस पर nikhil nanda ने बताया था कि एक बार एक शादी में उन्होंने shweta bachchan को देखा था और उस दिन उन्हें लगा कि ये लड़की मेरे लिए बिल्कुल ठीक है। 96 में nikhil nanda अपनी कंपनी ज्वाइन करते हैं और फरवरी 1997 में उनकी shweta bachchan के साथ शादी हो जाती है। दोनों की उम्र सेम थी, दोनों की 21 साल की उम्र में शादी कर दी गई और सेम ईयर दिसंबर में shweta bachchan निखिल के साथ पहले बच्चे को जन्म देती है, जिसका नाम रखा जाता है navya naveli और 2000 में पैदा होते हैं अगस्त्य। shweta bachchan एक डेडिकेटेड मदर बन जाती है। डेडिकेटेड मदर होने के साथ एक जिम्मेदार बेटी भी थी। यही कारण है कि जब shweta bachchan को अपने भाई के लिए अच्छी लड़की दिखी तो उन्होंने सबसे पहले ये पिच किया अपने परिवार में। एक्ट्रेस करिश्मा कपूर shweta bachchan की ननद लगती थी और यही कारण था कि अभिषेक और करिश्मा कपूर की सगाई कर दी गई। लोगों को दोनों की शादी का इंतजार था, लेकिन छह ही महीनों में ये सगाई टूट गई। कहा जाता है कि करिश्मा और अभिषेक की सगाई टूटने का असर shweta bachchan की शादी तक पर भी पड़ा था। जहां निखिल अपनी कंपनी को ग्रो करते रहे, वहीं shweta bachchan ने भी बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर ध्यान दिया। लेकिन इन दोनों की पर्सनल लाइफ की खबरें तब मीडिया में आई जब 2012-13 के बाद से shweta bachchan मुंबई में ज़्यादा नजर आने लगी। वो अपने बच्चों को लेकर मुंबई ही शिफ्ट हो गई। कई लोगों के मुंह पर ये सवाल था कि आखिर shweta bachchan दिल्ली छोड़कर मुंबई क्यों आई और जिस घर में उन्होंने शादी की थी वो घर फिनेंशियली सिक्योर था। निखिल और उनके बीच भी कभी प्रॉब्लम्स की खबरें नहीं आई, फिर ऐसी क्या बात हुई कि shweta bachchan मुंबई शिफ्ट हो गई। हालांकि ये बात तो आज तक क्लियर नहीं हुई, बट ये ज़रूर है कि 2012-13 के बाद से shweta bachchan bachchan परिवार में आकर रहने लगी, amitabh bachchan और अपनी मदर jaya bachchan के साथ रहने लगी। बात करें nikhil nanda की तो फिल्म family में होने के बावजूद वो कभी फिल्मी पार्टीज़ में, फंक्शंस में नज़र नहीं आए। सबसे बड़ी बात, bachchan परिवार में भी बड़े-बड़े फंक्शंस हुए, लेकिन nikhil nanda इन फंक्शंस में भी बहुत ही कम नजर आए। तो जहां एक तरफ लोग ये कंप्लेन करते हैं कि bachchan परिवार ऐश्वर्या राय को Sideline करता है, उन लोगों को शायद ही पता होगा कि nikhil nanda पर तो कभी bachchan परिवार ने कुछ बात भी नहीं की। amitabh bachchan खुद इतनी बड़ी पर्सनालिटी है, सोशल मीडिया पर इतने एक्टिव रहते हैं, अपने बेटे को लेकर इतनी बातें करते हैं, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने दामाद के बिजनेस के बारे में बात नहीं की। ना shweta bachchan अपने पति के साथ ज़्यादा तस्वीरें पोस्ट करती है और ना ही अभिषेक बच्चन या jaya bachchan की तरफ से nikhil nanda के बारे में कुछ कहा गया है। 2015-16 के आसपास तो shweta bachchan को लेकर यही खबर आई थी कि shweta bachchan और nikhil nanda अलग हो गए हैं। हालांकि टाइम टाइम पर ये दोनों एक साथ कभी-कभार मीडिया में नजर आते हैं, जिसके बाद Divorce के खबरों पर फुल स्टॉप लग जाता है। लेकिन ये Divorce की खबरें तब तेज हो गई जब 2017 में shweta bachchan ने मुंबई में ही अपना बिजनेस शुरू कर दिया लोगों को लगा कि shweta bachchan अब यहीं पर अपना बिजनेस शुरू कर रही है, इसका मतलब shweta bachchan अपने पति के साथ नहीं है। shweta bachchan ने बिजनेस तो शुरू किया लेकिन वो बिजनेस नहीं चला। जहाँ तक बात है उनके पति की, तो जब family ओकेजन्स होते हैं, कुछ शादी होती है या किसी की डेथ होती है, तब shweta अपने Husband के साथ नज़र आती है। अदरवाइज shweta कभी भी अपने पति के साथ नज़र नहीं आती है। इसीलिए ये कहना गलत होगा कि ये दोनों सेपरेट हो चुके हैं, लेकिन ये कहना भी मुश्किल है कि ये वाकई में साथ हैं कि नहीं है। जहां shweta bachchan amitabh bachchan की बेटी होने की वजह से आज मिलियनेयर है, 160 करोड़ की नेटवर्थ वो रखती है। साथ ही हाल ही में amitabh bachchan ने उन्हें बड़ा बंगलो गिफ्ट किया। वहीं nikhil nanda भी कुछ कम नहीं है, वो भी इतनी बड़ी कंपनी के मालिक है और दिन पर दिन उनकी कंपनी ग्रो कर रही है। तो ये है कहानी उस शख्स की जो फिल्म इंडस्ट्री में ताल्लुकात रखते हैं, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री से दूर रहते हुए भी अपने फील्ड में ताबड़तोड़ कमाई कर रहे हैं।